तो आज हम सीखेंगे कैसे करते हैं अपने Microsoft Defender Antivirus को अपने Windows 11 में Permanently Disable तो सबसे पहले हमको यहां पर जाना पड़ेगा अपने Settings में तो उससे पहले हम यहां पर बता दें कि Microsoft का जो भी Antivirus आता है जो के Real Time Protection होता है उसको हम आज Disable करना दिखाने वाले हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने Settings पर जाना होगा तो जैसे कि हम देख पार हैं अपने Screen पर आज चुके हैं तो यहां पर हम जाते हैं अपने Settings के अंदर जानने के बाद आपको यहां पर अपना Privacy पर जाना पड़ेगा तो बहुत ही असान तरीक हैं सभी आपको यहां पर Follow करने पड़ेंगे तो ध्यान से देखेगा और जानिएगा कैसे करते हैं अपने Microsoft Defender को Disable तो यहां पर हम Search Bar पर आचूके हैं यहां पर सबसे पहले हैं आपको settings टाइप करना पड़ेगा Settings टाइप करने के बाद आप यहां पर जैसे की देख पा रहे हैं यहां पर हमारा settings आ चुका है इस पर आपको click करना है और click करने के बाद आपको बहुत सारी options आपको देख जाएंगे तो आपको यहाँ पर जाना है privacy and security पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है windows security पर और windows security के बाद आपको यहाँ पर जिसकी देख पा रहे हो यहाँ पे virus and threat protection लिखा गया है तो इस पर आपको क्लिक करना है तो इस पर एक बार क्लिक कर लेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपका खुल जाएगा एक dialogue box जहाँ पर आपको दिखा गए कि कोई भी threat found नहीं है और quick scan करके option दिखाएगा आप चाहे तो quick scan दबा सकते हैं यहाँ प आपके computer में पूरे scan हो जाएगा और बता देगा कि अगर आपकी computer में कोई virus हो तो बाकि आपको यहाँ पर जाना है और यहाँ पर manage settings पर आपको क्लिक करना है यह है virus and threat protection settings पर तो इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करने बद कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा और यह real time protection protection है तो इसी को आपको यहाँ पर disable करना है जिससे आपके computer में scanning होना बंद हो जाएगा और यहाँ पर कोई भी आपका malware हो या virus हो तो आपकी computer में आपको पताएगा नहीं तो यह हम यहाँ पर disable करने के बाद इस पर कुछ इस प्रकार का yes करना पड़ेगा और यहाँ पर हमारा computer का जो की रियल ट्राइम प्रोटेक्शन है एंटी वाइरस वह हो चुका है डिसेबल तो यहाँ पर देखो नटीचे नोटिफेक्शन आ चुका है कि अटर्न ओन करना पड़ेगा वाइस प्रोटेक्शन को बट यहाँ पर इस प्रकार से करते हैं अपने विंडोस 11 को चैंडिख्ता हैइक था विंडोस ने बिछल इसको यहां पर शैट कर दिया है कि हम इसको पर्मिनटली डिसेबल नहीं कर सकते हैं तो पहले यहां पर रेजिस्ट्रीश्य से हो जाता था आपको manage registration और उसमें जाके कर लेते थे बट अभी यह नहीं हो पाता है क्योंकि यहां पर windows ने कर चुगा है अगर कोई update आती है तो आपको चैनल पर जरूर मिल जाएगी बट फिलार्ट लिए तो यहीं पर यहीं है मतलब आपको यहां पर temporary disable होता है मतलब एक बार आप disable करते हो अगर computer turn off होके वापस restart करते हो तो यह automatically यहां पर on हो जाता है तो यह permanent solution नहीं है अगर आपका windows आपको यहां पर बंद करना है तो सिर्फ यह temporary के लिए है तो कुछ इस प